Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss about government jobs and benefits after CSIR NET Life Sciences exam. आज हम लोग अपने इस टॉपिक पे बात करेंगे और आप लोग मेरे साथ में इस वीडियो में स्टार्टिंग से लेके एंड तक कनेक्ट ज़रूर रहें, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो वीडियो है ये एक बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली यहाँ पे है और आप लोगों के लिए ये वीडियो एक बहुत ही मेजर और क्रूशियल रोल प्ले करेगी। अगर आप लोगों ने अपना कोई फोर ईयर का कोर्स बायोलॉजिकल स्ट्रीम में किया है या फिर आप लोगों ने three year plus two year का कोर्स कोई बायोलॉजिकल स्ट्रीम में किया है, so you are eligible for CSIR NET Life Sciences exam. और ये जो एग्ज़ाम होता है ये ईयर में दो बार होता है और फ्रेंड्स आप लोग इसको दो बार वहाँ पे दे सकते हैं। इस एग्ज़ाम को देने के बाद आप लोगों को कहाँ कहाँ पे Government Jobs मिल सकती हैं और क्या-क्या आप लोगों को बेनिफिट्स मिल सकते हैं, इस पे इन डिटेल आज यहाँ पे बात करेंगे। तो फर्स्ट जो आप लोगों को इस एग्ज़ाम को देने के बाद फ़ायदा मिलता है वो मिलता है कि आप लोग जो हैं कहीं पे भी जो है पीएचडी कर सकते हैं, बहुत सारी CSIR की लैब्स में, ICMR की लैब्स में, या फिर जो IITs होती हैं, NITs होती हैं, AIIMS होते हैं, आईसर होते हैं, नाइसर होते हैं, यहाँ पे जाके आप पीएचडी कर सकते हैं। तो आप लोग जो हैं जब यहाँ पे जाके पीएचडी करते हैं या अपनी CSIR NET की फेलोशिप को आप लोग एक्टिवेट कराते हैं तो आप लोगों को जो है वहाँ पे इकतीस हज़ार पर मंथ मिलता है टू ईयर के लिए, और आफ्टर टू ईयर आप लोगों को यहाँ पे पैंतीस हज़ार पर मंथ मिलता है। और ये जो फेलोशिप आप लोगों की होती है पाँच साल के लिए आप लोगों को मिलती है, दो साल के लिए आप लोगों को जूनियर रिसर्च फेलोशिप मिलती है इकतीस हज़ार, और तीन साल के लिए आप लोगों को पैंतीस हज़ार फेलोशिप मिलती है as a senior research fellow. और आप लोग पीएचडी भी कर सकते हैं और आप लोग जो हैं किसी रिसर्च प्रोजेक्ट में as a junior research fellow भी काम कर सकते हैं after CSIR NET exam. और आप लोगों को यहाँ पे जैसे कि इकतीस हज़ार प्लस एच आर ए आप लोगों को plus contingency amount two year के लिए मिलता है, और आप लोगों को एस आर सी में, एस आर एफ में सॉरी, आप लोगों को पैंतीस हज़ार plus H R A plus contingency amount यहाँ पे मिलता है अगर आप लोग अपनी इस फेलोशिप को किसी भी इंस्टीट्यूट में जाके एक्टिवेट कराते हैं during your junior research fellow, जब आप लोग वहाँ पे काम करते हैं as a P H D research scholar. और जो एच आर ए होता है वो सिटी वाइज वेरी करता है, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। सेकंड जो ऑप्शन है वो ये है कि आप लोग जो हैं You get opportunities to work in top research labs like जैसे कि आर एन डी लैब्स. तो आर एन डी की बहुत सारी लैब्स होती हैं, वहाँ पे आप लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलती है with good salary after got a rank in CSIR NET Life Sciences exam. तो यहाँ पे आप लोग बनते हैं प्रोजेक्ट एसोसिएट, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में आर एन डी लैब में जो प्रोजेक्ट्स चलते हैं, बहुत सारे रिसर्च प्रोजेक्ट्स वहाँ पे चलते हैं, बहुत सारा रिसर्च वर्क वहाँ पे होता है। तो उसमें आप लोग जो हैं प्रोजेक्ट एसोसिएट की डेजिग्नेशन पे काम कर सकते हैं, रिसर्च एसोसिएट बन सकते हैं आप लोग, जूनियर रिसर्च फेलो वहाँ पे भी बन सकते हैं, सीनियर रिसर्च फेलो वहाँ पे भी बन सकते हैं, और आप लोग प्रोजेक्ट फेलो वहाँ पे बन सकते हैं, किसी प्रोजेक्ट में सीनियर प्रोजेक्ट फेलो भी बन सकते हैं। और आप लोग जो हैं अपना काम जो करते हैं इन सभी डेजिग्नेशंस पे, वो आप लोग अपना काम करते हैं work under a prominent researcher and a scientist. Scientist की भी अलग अलग कैटेगरीज होती हैं, scientist A, scientist B, scientist C, तो इस तरह के साइंटिस्ट आप लोगों को वहाँ पे मिलते हैं। थर्ड जो ऑप्शन है वो ये है, इस एग्ज़ाम को करने के बाद, क्वालिफाई करने के बाद, वो ये है कि आप लोग get a public sector job opportunity, और आप लोग जो हैं वहाँ पे आप लोगों को बहुत सारे पी एस यूज़ में भी जॉब मिलती है। कौन कौन से पी एस यूज़ हैं जहाँ पे आप लोगों को जॉब मिलती है after got a rank in CSIR NET Life Sciences exam. तो फ्रेंड्स आप लोगों को हिंदुस्तान पेट्रोलियम जो एक पी एस यू है, पब्लिक सेक्टर आप लोगों का एक ये है, और उसके बाद जो है हिंदुस्तान पेट्रोलियम के बाद Indian Oil, O N G C, और इन सभी पब्लिक सेक्टर्स में जो है आप लोग जा सकते हैं। और इस, इस इनमें आप लोग GATE Biotechnology, GATE Life Sciences exam को क्वालिफाई करने के बाद भी जा सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग जो हैं बहुत सारी जॉब्स कर सकते हैं, परमानेंट जॉब्स कर सकते हैं, और बहुत सारे जो रिसर्च प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे जो आप लोगों की सैलरी होती है वो आप लोगों की होती है चालीस हज़ार से लेके अस्सी हज़ार के बीच में पर मंथ एवरेज सैलरी आप लोगों की होती है। और जो आर एन डी लैब्स में आप लोग जाते हैं, जो अभी अपने इस ऑप्शन से पहले जो ऑप्शन हमारा था सेकंड नंबर का, उसकी जो हमने अभी बात की है, वहाँ पे आप लोगों की सैलरी जो होती है वो पंद्रह हज़ार से लेके पैंतालीस हज़ार के बीच में हो सकती है। उसको भी आप लोगों को वहाँ पे मेंशन करना है, उसको भी वहाँ पे जानना है। उसके बाद जो है जो हमारा यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन है वो है आप लोग जो हैं एक CSIR NET Life Sciences exam में ही एक ऑप्शन होता है, उसको हम लोग बोलते हैं CSIR NET lectureship. तो उसकी कट ऑफ अलग जाती है। लेक्चरशिप की कट ऑफ अगर आप लोग पार करते हैं, वो थोड़ा जो जे आर एफ की कट ऑफ होती है, ठीक है, उससे वो कट ऑफ जो है थोड़ी कम होती है लेक्चरशिप की। तो अगर आप लोग उस कैटेगरी में अगर आप लोग क्वालिफाई करते हैं इस एग्ज़ाम में, तो आप लोग लेक्चरर बन सकते हैं और आप लोग प्रोफेसर बन सकते हैं। बट इसके लिए आप लोगों के पास में पीएचडी की डिग्री होना ज़रूरी है या फिर कोई मास्टर डिग्री होना ज़रूरी है। बैचलर डिग्री के बाद आप लोग जो है लेक्चरशिप नहीं ले सकते, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। तो आप लोग अगर प्राइवेट कॉलेज में जाते हैं after CSIR NET lectureship exam, तो इसको क्वालिफाई करने के बाद तो आप लोग, आप लोगों को जो सैलरी मिलती है, एवरेज सैलरी मिलती है प्राइवेट कॉलेज में एज असिस्टेंट प्रोफेसर या लेक्चरर, वो मिलती है पैंतीस हज़ार से लेकर साठ हज़ार पर मंथ एवरेज। और गवर्नमेंट कॉलेज में आप लोगों को सैलरी मिलती है सत्तर हज़ार से लेके one point two lakh per month आप लोगों को मिलती है। और अगर आप यहीं पे दस साल तक काम करते हैं तो आप लोग जो हैं इसके बाद में असिस्टेंट प्रोफेसर के बाद में एसोसिएट प्रोफेसर बनते हैं, फिर आप लोग एडिशनल प्रोफेसर बनते हैं, उसके बाद आप लोग जो हैं प्रोफेसर बनते हैं, फिर आप लोग एचओडी बन सकते हैं, आप लोग डीन बन सकते हैं, डायरेक्टर बन सकते हैं, ये सभी पोस्ट आप लोगों को वहाँ पे मिलती हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा यहाँ पे ऑप्शन है वो है DRDO की बहुत सारी लैब्स होती हैं और DRDO की पंद्रह लैब्स जो हैं इंडिया के अंदर हैं। अगर आप लोग इन लैब्स में जॉब पा लेते हैं जो डिफेंस की एक तरह से लैब मानी जाती हैं, after CSIR NET life sciences exam आप लोगों के पास ये सबसे बेस्ट एक अपॉर्चुनिटी मानी जाती है और ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होती है। तो अगर आप लोग इस जॉब को पा लेते हैं तो फ्रेंड्स इससे अच्छा तो आप लोगों के लिए कुछ यहाँ पे है ही नहीं, तो इस पर आप लोगों को ध्यान देना है। उसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन है वो है आप लोगों की जो CB है वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद, और आप लोगों को ईजिली वे में कहीं पे भी जॉब मिल मिल जाती है और जो आप लोगों के जॉब मिलने के चांसेस होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा हो जाते हैं अगर हम लोग उसका कंपैरिजन आप लोगों का करें जब आप लोगों ने इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं किया होता तो उसके बाद जो है आप लोगों की अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा बढ़ जाती हैं जब आप लोग इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट जो यहाँ पे ऑप्शन है वो है आप लोग जो हैं आप जैसे कि पीएचडी के बाद आप लोग अगर पोस्ट डॉक करने के लिए जाते हैं और आप लोगों के पास में CSIR NET exam आपने क्वालिफाई कर रखा है Life Science स्ट्रीम में, तो आप लोगों को पोस्ट डॉक मिलना जो पीएचडी से बड़ी डिग्री होती है, आप लोग ज़्यादातर लोग इंडिया के जो पीएचडी करते हैं वो पोस्ट डॉक फ़ॉरेन से करते हैं, तो वहाँ पे फ़ॉरेन में आप लोगों को पोस्ट डॉक मिलना आसान हो जाता है। उसके बाद जो है अगर आप लोग इंडिया में, इंडिया से भी पोस्ट डॉक होती है, तो अगर आप इंडिया में ही कहीं पे पोस्ट डॉक करना चाहते हैं तो भी आप लोगों के लिए ईजी हो जाता है पोस्ट डॉक को पाना आफ्टर पीएचडी, अगर आप लोगों ने CSIR NET life sciences exam को क्वालिफाई किया है। उसके बाद अगर आप लोग ऑलरेडी अभी जॉब कर रहे हैं और आप लोग CSIR NET life sciences exam qualify कर लेते हैं तो आप लोगों को प्रमोशन लेने में बहुत ही ईजी वहाँ पे आप लोगों को रहता है। अगर आप लोगों के पास में CSIR NET life sciences exam का स्कोर कार्ड है और आप अगर अभी जॉब कर रहे हैं कहीं पे आर एन डी में या किसी इंस्टीट्यूट में। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है कि आप लोग जो हैं after CSIR NET Life Sciences exam आप एक बुक ऑथर बन सकते हैं। You become a book author and publish a book chapter. आप लोग बुक चैप्टर पब्लिश कर सकते हैं या आप लोग जो हैं एक बुक पब्लिश कर सकते हैं, वोल बुक, एंटायर बुक, और आप लोग जो हैं एक साइंटिफिक राइटर भी बन सकते हैं। उसके बाद आप लोग जो है अपना कोई स्टार्टअप खोल सकते हैं बायोलॉजिकल डोमेन में या Life Sciences डोमेन में, और आप लोग जो है Biotechnology के डोमेन में या माइक्रोबायोलॉजी के डोमेन में या अदर किसी बायोलॉजिकल डोमेन में अगर आप लोगों ने CSIR NET Life Sciences exam qualify किया है। इसमें आप लोगों को गवर्नमेंट बहुत हेल्प करती है अगर आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद में स्टार्टअप अपना खोलते हैं या फिर आप लोग जो हैं एक एंटरप्रेन्योर बनते हैं। और आप लोग जो है अगर अपना ओन रिसर्च लैब आप लोग ओपन करना चाहते हैं या सेटअप डालना चाहते हैं तो भी एग्ज़ाम आप लोगों के लिए बेस्ट है। So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates. और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, आप लोगों के माइंड में कोई डाउट है तो प्लीज़ फ्रेंड्स उसको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करना न भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इन फ्यूचर भी आप लोगों को ऐसी वीडियोस अवेलेबल कराता रहूं तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस ज़रूर करें। Thank you friends.